हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो redmi note 8 users के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे अपने redmi note 8 device के लिए miui 13.0.2.0 update download कर सकते हो, वही बिल्कुल ईजिली तरीके से। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड then channel पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना क्या है, सिंपली अपने क्रोम ब्राउज़र पर चले जाना है एंड then Chrome browser पर जाने के बाद आपको सिंपली अपने सर्च बार पर सर्च करना है redmi note 8 miui 13.0.2.0 download. तो गाइस आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ सबसे फर्स्ट नंबर पर एक वेबसाइट दे रखी होगी, redmi note 8 2021 ROM download latest update miui 13 android 12। तो आपको सिंपली से इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है एंड गाइस स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ रिकवरी रोम दे रखा है एंड उसके नीचे ओटा अपडेट दे रखा है। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और गाइस स्क्रॉल करने के बाद यहाँ miui 13.0.6.0 दे रखा है एंड उसके नीचे 13.0.4.0 दे रखा है। और गाइस यहाँ थर्ड नंबर पे miui 13.0.2.0 दे रखा है। तो गाइस हमें ये वाला अपडेट डाउनलोड करना है। तो यहाँ आप देख सकोगे यहाँ उसके नीचे दो लिंक दे रखी है, रिकवरी वाली और फास्ट बूट वाली। तो यहाँ आपको रिकवरी वाली लिंक पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ रिकवरी वाली लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने एक और न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको सिंपली से स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ कुछ काउंटडाउन चलेंगे। तो आपको सिंपली से इन काउंटडाउन को ख़त्म होने का वेट करना है। और गाइस जैसे आपके ये काउंटडाउन ख़त्म हो जाएंगे तो यहाँ आपका automatically redmi note 8 device के लिए ये miui 13.0.2.0 update download होने लगेगा। तो आपको सिंपली से इस अपडेट को डाउनलोड होने देना है। बट गाइस मेरे को यहाँ अपडेट डाउनलोड नहीं करना है क्योंकि मेरे पास यहाँ दूसरा डिवाइस अवेलेबल है। तो मैं आपको सिंपली से इस डिवाइस से प्रोसेस बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने redmi note 8 device के लिए ये miui 13.0.2.0 update download कर पाओगे। तो मैं यहाँ सिंपली से इस अपडेट को कैंसिल कर दे रहा हूँ। बट गाइस जैसे आपका ये अपडेट डाउनलोड हो जाए तो आपको अपनी होम स्क्रीन पर आ जाना है। अब गाइस मैं आपको इस अपडेट को इंस्टॉल करने का प्रोसेस ही बता दे रहा हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली से अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है एंड then phone की सेटिंग में जाने के बाद आपको अपने अबाउट फ़ोन पर जाना है।
और अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद आपको अपने miui 13 version पर टैप करना है। तो जैसे आप यहाँ अपने miui 13 version पर टैप करोगे तो यहाँ आपका बिग साइज में आपका miui 13 update खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपली इस लोगो पे कंटिन्यूसली क्लिक करते जाना है। तो जैसे आप यहाँ कंटिन्यूसली क्लिक करोगे तो यहाँ आपका एडिशनल फीचर ऑन हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकोगे यहाँ सबसे ऊपर की साइड थ्री डॉट दे रखे हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ सेकंड नंबर पर एक चूज़ अपडेट पैकेज दे रखा होगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपके सामने आपके डिवाइस के सारे फोल्डर खुलकर आ जाएंगे। मेरे यहाँ फोल्डर खुलकर नहीं आ रहे हैं। तो जैसे आपका यहाँ फोल्डर खुलकर आ जाए और आपने जिस भी फोल्डर में अपने इस अपडेट को डाउनलोड किया होगा, आपको सिंपली उस फोल्डर को ओपन कर लेना है। एंड then folder open करने के बाद आपको अपने अपडेट पे क्लिक करना है। एंड then यहाँ ओके का ऑप्शन आएगा, आपको उस पर क्लिक करके उसे सेव कर देना है। एंड then फिर बैक करना है। तो यहाँ आपका अपडेट आ जाएगा। तो आपको सिंपली से उस अपडेट को अपने redmi note 8 device में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस इस तरीके से आप अपने redmi note 8 device के लिए ये miui 13.0.2.0 update download कर पाओगे और मैंने यहाँ इंस्टॉल करने का प्रोसेस ही बता दिया। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को एक लाइक करें एंड then channel पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.